डायबिटीज़ या मधुमेह की बीमारी के अलावा भी सदाबहार की पत्तियों का इस्तेमाल करने से बहुत सारी बीमारियों में हमें इससे फ़ायदा मिलता है। इसकी पत्तियों में मौजूद एल्कलाइड नामक तत्व शरीर में इंसुलिन निर्माण में हमारी सहायता करता है, जिससे डायबिटीज़ या मधुमेह के रोगियों को बहुत अधिक फ़ायदा मिलता है। Good morning friends, welcome back to a channel MyCute Homegarden. तो आज मैं आपको सदाबहार या विंका के फूल और पत्तियों से होने वाले फ़ायदे के बारे में जो है वो बताने वाला हूँ। सदाबहार का जो पौधा है वो आयुर्वेद में एक प्रभावी औषधि के रूप में इसका जो इस्तेमाल है वो काफ़ी लंबे समय तक किया जाता रहा है। बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं, उनको ट्रीट करने में सदाबहार के पत्तों और फूलों का जो इस्तेमाल है वो किया जाता है। तो इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है ताकि आपको इसको इस्तेमाल करने से ज़्यादा से ज़्यादा जो फ़ायदा वो है वो मिल सके। सबसे जो इम्पोर्टेंट है सदाबहार का कि ये आपके डायबिटीज़ को जो है बहुत हद तक नियंत्रित कर लेता है। लेकिन ये डायबिटीज़ को नियंत्रित कैसे करता है, इसमें ऐसा क्या होता है, तो वो जानकारी में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके अलावा भी बहुत सारी बीमारियों में का इलाज करने में इसका जो इस्तेमाल है वो किया जाता है। तो आपको बता देता हूँ कि जो सदाबहार का पौधा है वो आपको बहुत ही आसानी से आसपास कहीं भी देखने को जो है वो मिल जाता है। और देखिए सदाबहार के जो फूल होते हैं और जो पत्तियाँ होती हैं दोनों ही खूबसूरत जो है वो नज़र आते हैं। और सदाबहार के पौधे जितने खूबसूरत नज़र आते हैं उतने ही उनके अंदर जो है वो औषधीय गुण होते हैं। तो सदाबहार के पत्तों और फूलों का इस्तेमाल करने से आपको बहुत सारा फ़ायदा जो है वो मिलता है। इसके अलावा पारंपरिक चिकित्सा में भी सदाबहार के फूल और पत्तियों का इस्तेमाल किया जाता है। डायबिटीज़ जैसी गंभीर समस्याओं में सदाबहार की पत्तियों को जो है वो रामबाण औषधि जो है वो माना गया है। इसके अलावा मलेरिया, गले में खराश, ल्यूकोमिया की समस्या में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद जो है वो माना गया है। तो आपको बता देता हूँ कि दो कलर के जो सदाबहार के फूल देखने को मिलते हैं देसी वाले। वैसे तो बहुत सारे रंगों में आजकल जो सदाबहार का या विंका का पौधा देखने को मिलता है वो हाइब्रिड है, सफ़ेद और गुलाबी। तो कौन से पौधे का इस्तेमाल करने से जो है आपको ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये मेरा सफ़ेद है और गुलाबी दोनों ही पौधे जो है वो मेरे पास है। तो आइए विस्तार से जानते हैं सदाबहार की पत्तियों के फ़ायदे। तो सबसे पहला, गले में इन्फेक्शन की समस्या में जो सदाबहार है वो काफ़ी फ़ायदेमंद जो है वो माना गया है। सदाबहार की पत्तियों में गले में इन्फेक्शन की समस्या में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसमें मौजूद एल्काइड्स, एमजेलिसिन और सरपेंटिस नामक तत्व में मौजूद संक्रमण को दूर करने में बहुत उपयोगी माने जाते हैं। साथ ही साथ ये इम्यूनिटी बढ़ाने में भी हमारी मदद जो है वो करते हैं। सदाबहार की पत्तियों का काढ़ा बनाकर अगर आप पीते हैं और इसका जो रस होता है वो भी बहुत उपयोगी माना जाता है। उसके अलावा दूसरे फ़ायदे की अगर मैं बात करूं, ब्लड प्रेशर की समस्याओं में बहुत ही उपयोगी जो है वो सदाबहार को माना गया है। अगर मैं कहूँ कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए सदाबहार बहुत फ़ायदेमंद होता है। सदाबहार की पत्तियों में मौजूद गुण हाई ब्लड प्रेशर में फ़ायदेमंद होते हैं। आप ब्लड प्रेशर की समस्याओं में सदाबहार की जड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसकी पत्ती और जड़ों में आपके ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने की जो ताकत है वो पाई जाती है, जिससे आपको काफ़ी लाभ जो है वो देखने को मिलता है। तीसरा फ़ायदा जो है वो मैं आपको बताता हूँ कि डायबिटीज़ के लिए रामबाण है सदाबहार की पत्तियाँ। देखिए, सबसे ज़्यादा इस्तेमाल जो है वो सदाबहार की पत्तियों का वो लोग करते हैं जिनको डायबिटीज़ है, लेकिन ऐसे लोग भी इसकी पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं जिनको डायबिटीज़ नहीं है। ऐसा करने से उनके डायबिटीज़ होने की जो संभावनाएं हैं वो बहुत ही कम हो जाती हैं। तो देखिए, ऐसा क्या तत्व जो है इसके अंदर पाया जाता है जिससे आपकी जो डायबिटीज़ है वो कंट्रोल होती है। तो आपको बता देता हूँ कि सदाबहार की पत्तियों में एल्कलाइड नामक तत्व शरीर में इंसुलिन के निर्माण के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद जो है वो माना जाता है। डायबिटीज़ या मधुमेह के मरीजों के लिए सदाबहार की पत्तियों का रस पीना बहुत फ़ायदेमंद माना जाता है। आप रोज़ाना सुबह की समय सदाबहार की पत्तियों का जो रस है वो पी सकते हैं, या मैं कहूँ कि कम से कम पाँच पत्तियाँ जो हैं वो आपको प्रतिदिन खानी चाहिए। अगर आपको डायबिटीज़ की शिकायत रहती है तो पाँच पत्तियाँ सफिशेंट, और अगर आपको डायबिटीज़ की शिकायत नहीं भी है तो आप भी पाँच पत्तियाँ जो है वो खा सकते हैं। संभावनाएं कम हो जाएंगी, क्योंकि ये एक पौधा ऐसा है जो आपके शरीर में इंसुलिन की मात्रा को जो है वो बढ़ाता है, जिससे आपकी डायबिटीज़ जो है वो ठीक हो जाती है। तो डायबिटीज़ में ये पौधा जो है वो एक रामबाण औषधि की तरह जो है वो माना गया है। उसके बाद मैं चौथे फ़ायदे की बात जो है आपके साथ कर लेता हूँ। तो देखिए, सदाबहार की पत्तियों में कुछ कैंसर रोधी गुण जो है वो पाए जाते हैं, जो कैंसर सेल को ख़त्म करने या ठीक करने का काम करते हैं। सदाबहार की पत्तियों में मौजूद विनिक्रिस्टिन, विनब्लास्टिन एल्कलाइड कैंसर की कोशिकाओं को ख़त्म करने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद जो है वो माना गया है। तो अगर मैं पांचवें फ़ायदे की बात करूं, स्किन से जुड़ी समस्याओं में बहुत ही उपयोगी जो है वो सदाबहार का पौधा माना गया है। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। स्किन पे किसी तरह की खुजली, इन्फेक्शन या कोई भी दूसरी समस्या हो तो प्रभावित जगह पर आप सदाबहार की पत्तियों का जो लेप है वो लगा सकते हैं, आपको काफ़ी फ़ायदा जो है इससे मिलने वाला है। इसके अलावा सदाबहार की पत्तियाँ कील, मुहासे, झुर्रियाँ आदि के लिए भी बहुत ही उपयोगी जो है वो मानी गई है। तो अब मैं आपको इसके छठे फ़ायदे के बारे में जो है वो बता देता हूँ। देखिए, किडनी स्टोन की समस्या में भी जो सदाबहार की पत्तियों का इस्तेमाल करना बहुत ही फ़ायदेमंद जो है वो बताया गया है। किडनी की पथरी होने पर सदाबहार की पत्तियों को पानी में उबालने के बाद इस पानी को पीने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा जो है वो देखने को मिलता है। तो आज मैंने सदाबहार के बारे में और इससे होने वाले फ़ायदे के बारे में आपको जानकारी जो वो दी है। तो उम्मीद करूंगा कि मेरी जानकारी जो है आपको पसंद आई होगी और आपको इससे फ़ायदा होगा। Thanks for watching my video and we will meet in next video.